धर्ती पर प्राणियों की जीवनी शक्ति है सूर्य इस जगत की आत्मा है सूर्य सूर्य से ही प्रिथ्वी पर संभव है जीवन सूर्य क्रिपा से जीवन का होगा कल्यान चमतकारी है सूर्य के 21 नाम नमस्कार स्वागत है आपका आज तक के इस खास पेशकश में जिसका नाम है धर्म और मैं हूँ आपके साथ श्मिताजा कहते हैं कि इस धर्ती पर सूर्य से ही जीवन संभव है सूरे ही आत्मा का कारक है और सूरे ही प्रकाश का स्रोध भी है सूरे का हमारे जीवन में कितना महत्व है ये तो बताएंगे ही आज आपको और बताएंगे सूरे के वो नाम जिनके उचारन मात्र से ही आपके कश्ट दूर हो सकते हैं तो चलिए, आपको बताते हैं सूरे ग्रह से जुड़ी कुछ खास बातें और उपाय जो सूरे को आपकी कुंडली में मजबूत बनाएगा. आत्मा का कारक है सूरे कालिच चक्र का प्रणीता है सूरे देवताओं में है सूरे का महत्वपूर्निस्थान चमतकार करेंगे सूरे के 21 नाम वेदो में सूरे को जगत की आत्मा कहा गया है सूरे से ही इस प्रित्वी पर जीवन संभव है देखा जाए तो सूरे के वज़ा से ही इस धर्ती पर पेड़ पौधे और हम आप है सूरे ना सिर्फ उर्जा और प्रकाश के लिए महत्वपूर्न है बलकि जोतिश में भी सूरे का असर बहुत गहरा होता है कुंडली में सूरे अच्छा हो तो इंसान हर शेत्र में विजेता बन जाता है पर अगर सूरे कमजोर हो तो इंसान जीवन में कष्ट के अलावा कुछ और नहीं भूख पाता कहते हैं समस्त्य स्रष्टी में उर्जा और प्रकाश का कारण सूरी ही है राज, ओशधी, पिता, खाद्यपरदात का कारग भी सूरी ही है सूर अगर कुंडली में मजबूत हो तो व्यक्ती के शस्वी और संपन हो जाता है सूर के कारण ही व्यक्ती को राज़किय सेवा भी प्राप्थ होती है पर यदि सूरी कमजोर हो तो व्यक्ती दुर्बर, रोगी और निर्धन हो जाता है फिर्दय और आखों के गंभीर बिमारियों के पीछे भी सूरी ही होता है सूर अगर कुंडली में मजबूत हो तो इंसान क्या कुछ नहीं पा लिता और अगर सूरी कुंडली में कमजोर हो तो इंसान को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है ये भी आपने जाना तो क्या आपके कुंडली में सूरी मजबूत है अगर नहीं तो चली आपको कुछ ऐसे आसान उपाय बताते हैं जिन से सूर्य आपके लिए लाबकारी हो जाएका, आपको सफलता दिलाएका सूर्य को मजबूत करने का सबसे आसान तरीका है सूर्य को अर्ग देना इसके अलावा सूरे का मंत्र जाप भी काफी प्रभावशाली होता है मंत्रों के अलावा सूरे के नामों के स्तुति भी विशेश कारगर होती है सूरे के नामों के स्तुति में सूरे के किस नामों का उलेक किया गया है सूरी के नामों को हर रोज सुभा पढ़ने से सूरी मजबूत होता है व्यक्ति को सूरी की समस्याओं से छुटकारा मिलता है तो सूरी का अशिरवाद मिल जाए तो जीवन में आपको हर वो सुख मिल सकता है जिसकी आप सिर्फ कल्पना ही क्या करते थे लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप सूरी की उपासना करें और कुंडली में सूरी के स्थिति को मजबूत करने के उपाय करें अब आगे हम आपको सूरी के चमतकारी किस नामों के बारे में बताएंगे आप हमारे साथ बने रहीं सूरे को कुंडली में कैसे मजबूत बनाए इसके उपाय तो हमने आपको बता दिये आगे आपको सूरे के चमतकारी 21 नामों के बारे में भी बताएंगे पर उससे पहले आपको दिखाते हैं आपकी राश्यों का हाल मेश सीहत का ध्यान रखे किसी भी तरह का वहम न पाले पैसे कि स्थिती ठीक होती जाएगी शुबरंग बैंगनी भाग्य प्रतिशा सत्ता है व्रिशा अपने जिम्मेदालियों को ठीक से निभाएं वे अर्थ तनाव ना पाले परिशानियों पर अपने परिवार से बात करें शुबरंग बैंगनी भाग्य प्रतिशा पैसा है मिथुन अनावश्य क्रोध ना करें माता पिता के साथ रिश्टों पर ध्यान दें किसी बड़े की सला से लाब होगा शुबरंग भूरा भाग्य प्रतिशा पिचासी कर पैसे के नुपसान से बचें रिश्टों पर ध्यान दें गुड़ खाकर घर से निकलें शुबरंग पीला भाग्य प्रतिशा साथ सिंग करियर में सुधार होका कोई बड़ी परिशानी हल होकी लाइफ पार्टनर को लाब होका शुबरंग नीला भाग्य प्रतिशा सत्तर कन्या पेट का ध्यान रखें वाद्विवाद से बचें करियर में नए अवसर मिल सकते हैं शुबरंग सुनेहरा भाग्य प्रतिशा पिछत्तर तुला रिश्टों की परिशानी से बचें अभी विवाद के मामलों में देरी होगी करियर में बदलाव के स्थती है शुबरंग नारंगी भाग्य प्रतिशा तिहत्तर संतान को लेकर तनाव ना पाले मिठी चीज का दान करे शुबरंग लाग्य भाग्य प्रतिशा उनसाट धन नौकरे में बदलाव का योग है सोच समझ कर निर्ने ले कुछ पैसे का दान करे शुबरंग समुद्री हरा भाग्य प्रतिशा सतत्तर मकर किसी भी तरह की जल्दबाजी ना करे सेहत का ध्यान रखे गुसा ना करे शुबरंग लाबी भाग्य प्रतिशा च्यासाट कुम खान पान का ध्यान रखे सेहत का भी ध्यान रखे गर्त बातों को तूल ना दे शुबरंग सफेद भाग्य प्रतिशा और सर्ट मी उच्चा दिकारियों से विवाद ना करे वाणी पर नियंतर रखे किसे धर्म इस्थान पर जाए शुबरंग हरा भाग्य प्रतिशा साथ जोतिशी कहते हैं कि सूरे को अर्ग देना सूरे की पूजा करना इन तमाम उपायों से कुंडली में सूरे मजबूत तो होता ही है पर आज हम आपको इन उपायों से भी एक सरहल उपाय बताने जा रहे हैं कहते हैं कि सूरे का हर नाम अपने आप में चमतकारी है और उसके उचारन मातर से ही जीवन में सफल हो जाता है तो चलिए आज हम आपको एक नहीं दो नहीं बलकि सूरे के वो 21 चमतकारी नाम बताते हैं जिनके उचारन मातर से आपको सूरे की खृपा मिल सकती है कुंडली में सूर के स्थते के मुताबक जीवन में शक्ति का प्रभाव होता है सूर का कुंडली में मजबूत होना कितना जरूरी है ये तो आपने जान लिया साथ ही आपने जाना ये कैसे सूर को बलवान किया जा सकता है सूर को अर्ग देने मंत्र जाब करने के अलावा सूर के नामों के स्थति भी लाबकारी है तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं सूर के वो एक किस नाम जिनका जाब करेगा आपका कल्यार विकर्तन, विलस्वान, मारतंड, भासकर, रवी, लोक प्रकाश, श्रीमा, लोक चशु, ग्रहेश्वर, लोकसाक्ष, तिलोकेश, कर्ता, हर्ता, तमिस्त्रह, तपन, तापन, शुचि, सप्ताश्ववाहां, गबस्तिहस्त, ब्रम्ह, सर्व देव, नमस्कृत्थ जियोतिशी कहते हैं कि ये वो 21 नाम है जिनको जपने के बाद सूरी देव अपने कृपा जरूर बरसाते हैं और अगर उनके कृपा मिले तो समझे आपने जग जीत लिया लेकिन ऐसे में सवाल ये उठता है कि सूर के इन 20 नामों का पार्ट कैसे किया जाए ताकि सूर आपके कुंडली में शुब हो जाए चलि हम आपको इसका तरीका भी बताते हैं सुबा नहाने के बाद सूर को जलर पित करे इसके बाद वहीं खड़े होकर सूर के किस नाम पढ़े फिर अपनी प्रार्थना कहें आपको सूर के कृपा जरूर हासिल होगी जो तिश्यू की माने तो सूर देव के किस चमतकारी नामों को पढ़ने से कुंडली में सूर के स्थिती मस्बूत हो जाती है और सूर आपको शुफल देने रगता है तो यदि आप भी सूर के कृपा पाना चाहते हैं तो आप सरू करें सूर के चमतकारी किस नामों के स्थिती तो धर्म में आज बस इतना ही आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नए विशे के साथ धर्म से जुड़ी कुछ और रहसमयी जानकारीयों के साथ बने रही हमारे साथ नेश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए आज तक